दोस्तों, अभी हाल ही में आपने देखा होगा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना स्नातक पास जो भी छात्राएं करती हैं उनका स्कॉलरशिप को लेकर अपडेट आई थी कि अगस्त महीने से ही मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लिए पोर्टल जो है खोली जाएगी। अब इस चीज़ों को लेकर काफ़ी सारे ऐसे छात्राएं हैं जो कमेंट करती है कि सर हम लोग का जो पोर्टल है वो कब से खोले जाएंगे। साथ में मैं आपको ये चीज़ और बता दूं कि एक और नोटिफिकेशन जारी किया गया था बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा, जिसमें बताया गए थे कि जो भी स्न्नातक पास की है छात्राएं उन सबका जो डाटा है जो नवनिर्मित यानी नई जो पोर्टल बनाई गई है उस पर अपलोड करने की बात कही गई थी। और इसमें बताया गया था कि उन सभी छात्राओं का जो डाटा है ये 15 अगस्त 2024 तक ही अपलोड करनी थी। अब बहुत सारे छात्राओं का पोर्टल पर जो है डाटा अपलोड भी हो चुके हैं, अभी भी बहुत सारे ऐसे छात्राएं हैं जिनका पोर्टल पर डाटा अपलोड नहीं है। तो जिनका डाटा अपलोड रहेगा साथियों ध्यान रखिएगा कि उन्हीं छात्राओं को बेनिफिट मिलेगा, बाकी किसी छात्राओं को बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो अभी आपको चेक करना भी बिल्कुल ज़रूरी है क्योंकि 15 अगस्त ख़त्म हो चुका है और इसका लास्ट डेट यही रखा गया था। तो पूरी अपडेट बताएंगे, साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि आवेदन कब से हो सकते हैं, डॉक्यूमेंट क्या-क्या आपको लग सकते हैं, ताकि आपको आवेदन करने में कोई परेशानी नहीं होगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा, पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी सभी जानकारी सही और सटीक ढंग से समझ में आ पाएगी। देखिए, इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए मैंने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक उपलब्ध करवा दिया है। इस वेबसाइट पर आपको पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पर एक लिंक मिलेगा लिस्ट ऑफ एलिजिबल स्टूडेंट्स, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। अब जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहला काम करना होगा कि आपको अपना यूनिवर्सिटी का नाम चयन करना है कि किस यूनिवर्सिटी से आपने स्न्नातक पास की है। साथ में यहाँ पर जो भी आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिले हैं उससे आपको डालना है और जो भी आपका मार्कशीट मिला होगा तो मार्कशीट का नंबर आपको मिला होगा उससे आप यहाँ पर डाल सकते हैं या फाइनल ईयर आप यहाँ पर बता सकते हैं। तो जो भी डाटा है आप उससे डालकर एक ऑप्शन मिलता है सर्च का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर बताया गया है कि जिनका भी रिजल्ट अपलोड हो चुका है तो your result is uploaded on the portal, यहाँ पर इस पोर्टल पर रिजल्ट अपलोड कर दिए गए हैं। बाकी बताया गया है कि आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ये लिंक दिए गए हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये लिंक ओपन नहीं होगा क्योंकि अभी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई नहीं हो रहे हैं। अभी भी बहुत सारे ऐसे छात्राएं हैं जब वो अपना डिटेल यहाँ पर फिल कर कर चेक करने जाती है तो उनको बताया जाता है कि no record found, kindly visit your university and get your query resolved, only university can answer all queries. मतलब बताया गया है कि अगर आपकी डाटा यहाँ पर अपलोड नहीं है तो वैसे स्थिति में आपको अपने यूनिवर्सिटी विजिट करनी चाहिए और वहाँ पर ही आपको जितने भी आपके डाउट है उनको रिजॉल्व किए जा सकते हैं, आप वहीं से इसका आंसर प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं आप सभी को ये कहना चाहूँगा कि जिन छात्राओं का अभी डाटा नहीं दिखा रहा है, इस प्रकार आ रहा, तो एक बार आप प्लीज़ अपने कॉलेज यूनिवर्सिटी जाकर अपनी जो रिजल्ट है उनको ज़रूर अपलोड करवा लीजिए। अगर रिजल्ट नहीं रहेगा तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपकी डाटा यहाँ पर होना बिल्कुल ज़रूरी है। जैसा कि मैंने आपको बताया भी, इस प्रकार आपकी जो रिजल्ट है पोर्टल पर अपलोड होना ज़रूरी है, जैसा कि नोटिफिकेशन में ये चीज़ बताया गया थे। लेकिन अभी भी बहुत सारे छात्राओं का रिजल्ट यहाँ पर जो है पोर्टल पर नहीं अपलोड है, आप सभी को सुधार कराने की आवश्यकता होगी। बात करें कि इसके लिए आवेदन कब से होंगे, तो देखिए आवेदन अगस्त महीने में ही खोलने की बात कही गई है, तो अगस्त महीने तक आपको वेट करना होगा। अगस्त महीने के अंतिम सप्ताह तक आप सभी का जो ये ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो है होने की पूरी संभावना है। अब जब भी अप्लाई होगा तो इसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता पड़ेगी, उसको बनवा कर रखनी होगी। स्नातक की आपकी मार्कशीट लगेंगे, एडमिट कार्ड लगेंगे, आपका जो बैंक अकाउंट है वो आधार सीडेड होना जरूरी है, mobile number, email ID, passport size का फोटो, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र, ये सब भी आपको देने की आवश्यकता पड़ सकती है। बाकी अप्लाई का जैसे ही लिंक एक्टिव होगा यहीं पर अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, आप यहां से अप्लाई कर सकते हैं। और हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से आप लोग जरूर जुड़ जाइए, क्योंकि जो भी अपडेट होता है मैं यहाँ पर देने का काम करता हूँ। बाकी आगे की फर्दर अपडेट जैसे ही आएगी मैं आपको इसका अपडेट आपको ज़रूर उपलब्ध करवा दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।